आप देख रहे हैं nazar janta news। तो देखिए आज यहाँ पे बाइक रैली और टोटो से यहाँ पे माइक लगाकर किस चीज़ का ये प्रचार कर रहे हैं, किस किस मुद्दे पे लेकर यहाँ पे लोगों को जागरूक कर रहे हैं, तो मैं उन लोग से बात करूंगा। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कितना तमाम लोगों एक साथ में जुट होकर के आए हुए हैं, दूर दूर से लोग एकजुट में आए हैं और किस मुद्दों को लेकर इनको प्रचार जो कर रहे हैं, मैं उन लोग से ही मैं बात करता हूँ कि क्या मत, क्या मुद्दा लेकर के यहाँ पे आए हैं। तो देखिए यहाँ अब nazar janta news में आपका स्वागत है अंकल।
जी, जी सर।
आप बताइए कि ये जो प्रचार कर रहे हैं, किस चीज़ का प्रचार कर रहे हैं या किसी चीज़ का विरोध में आप लोग ये टोटो बाइक रैली लेकर आए हैं?
हम लोग बालू माफिया के विरोध में आए हैं। बालू जो खनन नदी से हो रहा है पोपलिन के द्वारा, उसका विरोध कर रहे हैं। किसी, किसी भी शर्त पे जब वहाँ बालू उठता है तो पानी का अभाव है, बोरिंग चापाकल सब मेरे के यहाँ फेल है, जबकि बिहार, बिहार सरकार के है या भारत सरकार के है कि जल ही जीवन है। और दूसरी बात है कि पेड़ लगाइए, पेड़ लगाइए, हरियाली से पानी बरसेगा। तो मनरेगा से जितना भी पेड़ है सब सूख जा रहा है, तो हरियाली कैसी होगी? इसको विरोध में हम लोग कल एक आम सभा करने जा रहे हैं और शांतिपूर्ण ढंग से करने जा रहे हैं और सरकार के विरोध करने जा रहे हैं।
थोड़ा जगह बता दीजिए कि जो आपको लोग दर्शक जो सुनेंगे उस जगह पे अधिक से अधिक संख्या में पहुंचेगा, जगह बता दीजिए।
हम लोग बैताल नदी किनारे बगीचा में एक, एक आम सभा करने जा रहे हैं, जिससे हमारे क्रांतिकारी, किसान क्रांतिकारी के जितना भी पदाधिकारी हैं, इमामगंज, डुमरिया, बांके बाजार, सबको उपस्थित होंगे और सबकी आवाज़ को बुलंद करके हम सरकार तक पहुंचाएंगे।
अंकल, अब ये जो बात चल रहा है बहुत दिनों से चल रहा है, तो क्या आपको लगता है कि इस पर सरकार गौर करेगी?
सरकार गौर करेगी भी, और जनता के वो ताकत है कि सरकार को झुकना पड़ता है। जनता के वो ताकत है कि आज सरकार को भी बदल देते हैं, समझेंगे ना। आज सरकार के माफिया के द्वारा हम लोगों को सत्रह आदमी को केस किया गया है और उसके विरोध में हम लोग इसके लिए उतारेंगे। अगर जो जे अथी केस तो अलग की बात है, हम लोग को जेल भरो अभियान होगा तो उसके लिए भी हम लोग तैयार हैं, इसमें पीछे नहीं हटने जा रहे हैं।
आप लोग जेल जाने के लिए तैयार हैं। तो आप जानते हैं कि बिहार एक ऐसा कानून है कि अगर सरकार के थोड़ा सा विरोध करते हैं तो जेल जाना तय है।
आप ये भी जानिए कि जब हमको जेल जाना भी तय है तो भी सरकार को भी गिरना तय है। हम लोग के जनता की ताकत है कि सरकार को भी उखाड़ के फेंक देंगे किसी भी शर्त पर।
तो देख रहे हैं कि यहाँ पे जो जन, जनता बहुत सा नाखुश नजर आ रहे हैं कि जो लगातार प्रतिदिन जो बालू उठते जा रहा है तो उसे क्या हानियाँ, बालू को उठाने से क्या हानियाँ होता है, ये जो उसके आसपास के जो क्षेत्र के जो लोग रहते हैं, मैं उन लोग से मैं बात करता हूँ कि जो बालू इस तरह से उठते जाएगा तो उसे क्या हानियाँ होता है। तो चलिए मैं एक भैया से पूछता हूँ, थोड़े से इधर आ जाइए भैया।
आप थोड़ा ये बताइए कि जो इस तरह से बालू दिन प्रतिदिन उठते जा रहा है, लगातार उठते जा रहा है, तो उसे क्या हानियाँ है कि थोड़ा हानियाँ बताइए।
ये हानियाँ ये है कि हम लोग एक पहाड़ी क्षेत्र में रहने वाले हैं, नक्सल प्रभावित से गुजरते हैं हम लोग हैं, जो कि हम लोग एक गरीब मजदूर हैं, दो सौ रुपये तीन सौ रुपये कमा के हम लोग के हाथ बोरिंग से पानी नहीं होता है। जब भी करवाए हैं तो मजदूरी करके दो रुपये चार रुपये जमा करके हम लोग पचास हज़ार साठ हज़ार करके हीरा बोरिंग करवाए हैं। अब हीरा बोरिंग करवाने के कारण है कि हम लोग ये नहीं जानते थे कि हमारी बिहार में हमारा इमामगंज क्षेत्र में बालू खनन होगा। बालू खनन के जो तकरार किए नीतीश कुमार ने, ये बहुत बड़ा गलत किए हैं। गरीबों के प्यासे मारने की कोशिश कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि मैं गरीब को जनता को मैं मार दूंगा, इसको सिवा उनको कोई और सोच नहीं है। इसलिए इसको लिए अगर उस सोच बना लिए हैं तो हम लोग भी सोच बना लिए हैं कि नीतीश कुमार के पुतला भी लहराने के लिए हम लोग तैयार एकदम हो गए हैं। और जेल जाने की बात करता है, अगर नीतीश कुमार जैसा चोट्टा अगर सरकार होगा ना तो ही हम लोग का जेल भेजाएगा, क्योंकि ना उसको तो बाल है ना बच्चा है, वो तो गंजेड़ी खुद है साला। वो क्या करेगा नीतीश कुमार जो हम लोग के गरीब के मारने के काम कर रहा है, हैं? गरीब के बाल बच्चा पढ़ने जाता है, गरीब के बाल बच्चा लिखने जाता है, डूब के मर जाता है, उसको माँ बाप हाय हाय करता है। क्या नीतीश कुमार क्या करता? मुआवजा देने से मेरा बेटा लौट जाएगा? लौट जाएगा बेटा आपको लौट जाएगा दो, दो, दो लाख रुपए मुआवजा देने से। इसलिए इसको विरोध में हम लोग बालू को कभी संचालन कभी नहीं होने देंगे, बालू कभी नहीं उठने देंगे, इसको लिए चाहे जो हो जाए।
तो सर ये तो जो किया गया है सो गवर्नमेंट के थ्रू टेंडर दिया गया है।
गवर्नमेंट का नहीं बुझाता है कि मेरी कौन कौन मेरा कौन पंचायत कौन जिला कौन क्षेत्र में कैसा आदमी है, उनको तो क्षेत्र देख के न देना चाहिए कि कहाँ से बाल उठाएंगे कि हमारा पब्लिक का नुकसान नहीं होगा। लेकिन मेरी का नीतीश कुमार के नहीं लोग रहा है, इमामगंज क्षेत्र उनको विधानसभा नहीं है, दो सौ सत्ताईस क्रम संख्या, जो कि उनको नहीं पता है कि ये जंगली क्षेत्र है, ये पहाड़ी क्षेत्र है, अगर बालू खनन कर लेंगे तो लोग पानी कहाँ से पिएगा, हैं बताइए। इस नीतीश कुमार को बुझाना चाहिए तो सरकार के आंख में नहीं पट्टी काला पट्टी बना गया है, इसलिए काला पट्टी उनको खोलना पड़ेगा और गरीब और जनता को उनको देखना पड़ेगा। और केस करते हैं और केस लिवाते हैं थाना से, थाना को अत्याचार घूस दिवा के सरकार के बदौलत ही थाना के जितना जो हमारा दरोगा है, थाना प्रभारी है, ये सरकार की बदौलत घूस लेता है और खरीदने के काम कर रहा है। लेकिन हम लोग पब्लिक नहीं है जो हम लोग बिक जाएंगे, बालू को उठने नहीं देंगे। और बालू के विरुद्ध में हमेशा हम लोग आंदोलन करने के लिए तैयार एकदम है और बालू माफिया को खदेड़ के मार के भगाने के लिए तैयार एकदम है। इन बालू माफिया मुर्दाबाद,
माफिया मुर्दाबाद, पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद,
इनकलाब जिंदाबाद,
पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद, पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद। नीतीश कुमार हाय हाय, नीतीश कुमार हाय हाय, बालू माफिया मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद। नीतीश कुमार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद। नीतीश कुमार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद। बालू टेंडर रद्द करो, रद्द करो, रद्द करो। बालू टेंडर रद्द करो, रद्द करो, रद्द करो। इनकलाब जिंदाबाद,
तो अब यहाँ पे देख रहे हैं कि जनता इतना नाखुश है कि जो बालू इस तरह से अगर उड़ते जा रहा है तो इन लोगों का कहना है कि जो उसके आसपास के जो क्षेत्र में लोग रहते हैं और ये पहाड़ी इलाका है, पहाड़ी इलाका में पानी का बहुत ज़्यादा किल्लत किल्लत भी होते हैं, लेकिन उन सरकार का भी ये ना समझ में आ रहा है कि जो पहाड़ी क्षेत्र में लोग रह रहे हैं उनको पानी की कितना समस्या को साथ ही झेलना पड़ेगा पानी से। लेकिन फिर भी अब देखिए, अब इन लोग का जो मांग है कि बालू टेंडर को रद्द करना है, बालू का खनन नहीं करना है, बालू के यहाँ तो जो जो टेंडर लिए हैं उनको यहाँ से हटाना है।
एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ कि सरकार ने जो टेंडर देती है, जो रोशनगंज घाट की टेंडर थी, लेकिन झूठा माइनिंग, बेईमान माइनिंग, लोकल माइनिंग आकर हम लोग अनपढ़ आदमी, हम लोग अनपढ़ आदमी, हम लोग के ना समझ बूझते हुए माता बहन मेरा नहीं देखते हुए झूठा माइनिंग लाकर और झूठा खंभा गड़वा देता है कि जहाँ तक उसको एरिया है उससे भी कम से कम पचास फीट फैले लेके बालू लेके चला जा रहा है, झूठा माइनिंग लाकर, झूठा बेईमान माइनिंग चोरी से चोरी करवाता है। ये नीतीश कुमार की गलती है। नीतीश कुमार कहता है कि तुम चोर के हम पकड़ेंगे, लेकिन नीतीश कुमार ने चोर को पाल रखा है और, और ये चोरी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, क्योंकि हम लोग तो अनपढ़ आदमी हैं, हम लोग पढ़े लिखे आदमी नहीं है।
आ जाइए सब इस साइड में आ जाइए, थोड़ा इधर आ जाइए अंकल, आप लोग भी आ जाइए।
और झूठा झूठा माइनिंग आता है बुलेरो से लेके और कहता है कि हम डायरेक्टर माइनिंग है, तो नदी का बालू माइनिंग है। और जब उन लोग हम लोग खदेड़ते हैं, अगर सच्चा माइनिंग रहता तो वो रख रुकता, हम लोग से सवाल जवाब करता, क्योंकि वो जानते हैं जब पब्लिक उस पर टूटता है तो भाग जाता है और रात में आके बालू उठाता है। ऐसा क्या बात है, क्या क्या सरकार की नीति है, कैसे सरकार की नीति है?
खनन पदाधिकारी हाय हाय, खनन पदाधिकारी हाय हाय, खनन पदाधिकारी हाय हाय, बालू माफिया हाय हाय, बालू माफिया हाय हाय, बालू माफिया हाय हाय।
सर, तो यहाँ पर जो बालू टेंडर दिया गया था तो क्या उसका मान कोई कोई व्यक्ति के पास उसका रसीद तो जरूर आया होगा?
कुछ हम लोग का आज तक नहीं मिला, कुछ पता नहीं है। एक बार जब आया तो देख रहा है बालू उठा रहा है। हम लोग तो बोले कि हम लोग के दरखास्त दो, कागज़ दो, कितना तुम्हारा बालू है। आज तक कागज़ देने से कोई भी नहीं कर चलता है। खाली आता है, कहता है माइनिंग बुला रहे हैं, झूठा माइनिंग आता है, लोकल आदमी आता है, का पैंट शर्ट पहन लेगा, हीरोइन बन जाएगा और कहेगा कि हम माइनिंग है, कलम दो खोस लेगा, कहेगा कि माइनिंग है। हम लोग अनपढ़ आदमी, हम लोग नहीं समझ पाते हैं। और जब हमारे पास बुद्धिजीवी आते हैं, मेरे गांव का, मेरे पंचायत का, मेरा क्षेत्र का आते हैं तो कहते हैं कि आप लोग बुद्धू बन रहे हैं, वो माइनिंग नहीं है, वो बेईमान आदमी आया था, वो बालू का एक चमचा है, वो चमच चमचाई करने आया था और लोगों को उल्टा सीधा समझा के वो आपको बालू का लूटने का काम कर रहा है। तब जाके हम लोग जागरूक हुए कि हम लोग के साथ अन्याय कर रहा है नीतीश कुमार, इसलिए सरकार को ये बालू का टेंडर वापस लेना होगा, तब जाके उनको इज्जत मिलेगा। और ऐसे भी तो बर्खास्त हो ही रहे हैं और आपकी दरकिनार ही कर दिया जाएगा नीतीश कुमार को।
तो आप देख रहे हैं कि जो बालू खनन लगातार उड़ते जा रहा है, इससे जनता बहुत नाखुश है। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।